तो यार भाई लोग हम लोग थोड़ा सा अंडिस्कवर्ड एरिया में थोड़ा आ चुके हैं जहां पर हमको नहीं लगता आज तक कोई आया है उसरी के पीछे ये वाला एक किलोमेटर का एक आफ रोडिंग पैच है यहां पर हम लोग पैदली आया है क्योंकि बाइक तो अभ यहां से निकला फिर उदर से भी आ रहा है यह वाला पानी इधर से चलते चलते एक किलोमेटर के बाद जाके उसरी में मिलता है तो वहीं वाला वाटरफॉल है यह वाला थोड़ा सा हम लोग अंडिस्कवर्ड एरिया थोड़ा सा एक्स्प्लोर कर रहे थे आगे चलते हैं चल भाई मांसूद लास्ट टाइम भी आये थे था हम थोड़ा सा पानी में गिर गये थे उसका कुछ कर सकते तो है नहीं कि ऐसे चोटे वाटर कॉस्ट और मिलते रहेंगे चल उपर से तर गाड़ी हम लोग का वहाँ पर है एक दम मतलब वहाँ पर कुछ भाई लोग वहाँ पर भी बैठे हैं यही वाला पानी जाता है उसरी को मौनसून सीजन में यह जितना भी आप लोग एरिया देखरों यह सब पानी से भर जाता है यहां पर आने के बारे में सोचना भी नहीं अगर एक्सप्प्लोर करना है तो इसी सीजन में आना नौवेंबर या डिसेंबर को यह सब जगा अच्छा रहता है वरना बाकी सब सीजन में तो पुरा भर जाता है पानी से और यह आऊगे तो जूता मोटर व्लॉग के लिए हम लोग पहुंच चुके हैं उसरी एक हमालयन बाला गया है वह खाना लेने के लिए तो यहां पर अवार हम लोग अपना लंच कर लेंगे चलिए आपको वहां का नजारा दिखाते हैं कि यार इदर से भी आप लोग चाहों तो एक्स्प्लोर कर सकते हो यह वाला जगा लेख लोग यहां से भी कर सकते हो आपको ट्रेकिंग करने का शौक है जुता हुता पहन के जाने वना गिर जाओ गए तो यही है मेन उस्टरी कि पॉल्स लोग लास टाइम वहाँ पर जाके नाये थे इस बार तो पानी थोड़ा सा जादा है तो इस बार वहाँ ना नहीं पाएंगे यारो यह है नीचे वाला सीन इधर से एक जरना बैता है इधर से भी एक है वहाँ साइट से एक छोटा सा है यहाँ पर चाहों तो ना सकते हो लेकि पानी कम होने का वेट करना पड़ेगा यार इस वीडियो में इतना ही चलो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करना आने वाला है एक रेस का वीडियो और एक ड्रैग रेस का वीडियो दोनों आने वाला है तब तक के लिए बाई